तो दोस्तो सोशल मीडिया पे इस टेम ट्रेंड करने वाला एक ऐसा बच्चा एहमशा जिसका नाम है मेरी नजर में इस टाइम पाकिस्तान का सबसे छोटी उमर का सबसे समझदार बच्चा अगर मैं कहूं तो गलत नहीं होगा यहाँ पर भाईया अगर आपको इस बच्चे क आखर ऐसी क्या कॉलिटी है किस वज़ा से यह दूसरे बच्चों से डिफरेंट है यहाँ पर इसके माबाप ने आखर ऐसा क्या घोल के भाईया पिला दिया जिसकी वज़ा से इतनी छोटी उमर में यह इतनी मज़े की बाते करता है यहाँ पर अगर मैं यह कहूंग किसी चोर बच्चे की तरह मतब एक ऐसा बच्चा जिसकी उमर हो 10-12 साल उसके जैसे ये बात करता है यहाँ पर बहुत अच्छे से रिस्पॉंड करता है तो आखर आप अपने बच्चे के अंदर इस तरह की कॉलिटी कैसे लेके आ सकते हो यहाँ पर आहमर्शा जैसा बच्चा कैसे पैदा कर सकते है भाईया आज मैं आपको देने वाला हूँ पांच ऐसी टिप्स जिनको अगर आप फॉलो करते हो तो आपका बच्चा भी यहाँ पर इतना जहीन हो सकता है और इसी तरह से रिस्पॉंड कर सकता है तो भाईया वीडियो आज की तमाम पेरेट्स को मैं क होंगा लासमी देखें खास तो पर वो लोग भी जिनकी अभी भी शादी होने वाली हैसे में ये वीडियो आपके बहुत ही काम आएगी क्योंकि इस वीडियो से आपको पता चलेगा कि किन स्टेप्स को फॉलो करके आप अपने आने वाले बच्चे को बना सकतो यहाँ पर क अपने बच्चे को इतना ही इंटालिजेंट बना सकते हो तो फिर वीडियो करते हैं जल्दी सा लाइक ताके हम स्टार्ट कर सकेंगे बहुत ही सुपर डूपर रिव्यू तो अच्छे नहीं आगे बढ़ते हैं तो दोस्तो आपको सारे पॉइंट बताऊंगा एक सीक्वंस से और आपने इसी सीक्वंस से फॉलो करने जिसमें पहला पॉइंट जो आपने जहन में रखना है वो है हाई बर्थ रेट यानि के बच्चे की पदाईश का टाइम उसका जो वेट हो वो अच्छा हो यहाँ पर बच्चा हेल्थी हो अब अगर डेट साल का बच्चा इस तरह की सेहत राखर है तो आपको एक बास जेन में रखनी चाहिए कि यह इसकी डेट साल की सेहत नहीं है बलके धाई साल की तकरीबन सेहत है उसकी वज़ा यह कि जब प्रेगनसी होती है यहाँ पर जो भी कप्पल यहाँ पर लटकी प्रेगनेट होती है तो नहीं जब भी आपकी वाइफ प्रेगनेट हो आप लोगों को यह नहा कहा करो कि शीज प्रेगनेट बलके कहा करो वी अर प्रेगनेट यह इच्छा भी लगता है और काफी एथिकल है खेर जब आप लोग हो प्रेगनेट तो यहा आपका बेबी बहुत हेल्थी हो, आप हर तरहां की अच्छी चीज़ खाएं, बहुत हेल्थी, बहुत अच्छी डाइट ले और बिल्कुल भी इस चीज़ पर फोकस ना करें, कि आपका वेट कितना बढ़ रहा है, जितना भी बढ़ रहा है, उसको बढ़ने दें, आपका कंस पॉइंट जो कोंगा, वो है ये कि आपका गोल होना चाहिए, कि आपका बेबी बहुत हेल्थी हो, तो दोस्तो पॉइंट नमबर टु है, यहां पर हेरिंग डिफरेंट लेंगविचिज यहां पर आपको अपने बच्चे को ज्यादा से ज्यादा लेंगविचिज सुना र ये डिपेंड कर रहा होता है, कि आपने उसके साथ कम्यूनिकेट कब से करना शुरू किया, और कम्यूनिकेट करने के लिए जुरूर नहीं है, कि यहां पर आप डिलिवरी के बाद ही बाते करो, तो भाईया, मैं आपको बताता हूँ, आपने अक्सर नोट किया होगा, कि अचली वो जल्दी बोलना शुरू हो जाता है, तो आप कोशिश करें, पहले दो तीन मा में नहीं, लेकिन अट लीज जब चार पांच माँ गुजर जाएं, तो आप कम्यूनिकेट करने की कोशिश करें, यहां पर आप अपने बच्चे से बात करने की कोशिश करें, यहां भी अच्छा बोलें, इस से आपको खुद भी अच्छा फील होगा, और सम्हाओ आपकी बच्चे को पर भी काफी इंपक्ट आता है, और खास तोर पे फिर जब वो आज इस दुनिया में, आप उसके साथ ओन और आफ कम्यूनिकेट करें, यह मस सोचें कि इसको मेरी बात की कि सहत अच्छी है, और दूसरे मेरी बच्चे के साथ बहुत देर से कम्यूनिकेट कर रहे हैं, तो ऐसे बच्चों को आदत हो जाती है, ज्यादा सुनने की, ज्यादा कुछ ना कुछ बोलने की, तो यह बच्चे ज्यादा देर तक नहीं सोते, यह बच्चे कम सोते हैं, जि उसके साथ communicate करें और कोशिश करें कि उसका sleep time अब थोड़ा सा कम करें क्योंकि जितना sleep time अब उसका कम करेंगे उतने ज्यादा chances है कि वो जल्दी बोलना भी सीखेगा और यहाँ पर वो active भी होगा अगर आपने पहले दो steps अच्छे से follow कियो होंगे तो इस steps की आपको जुरुत पढ़ेगी नहीं आप खुद से note करोगे कि आपके बच्चे का sleep duration बहुत कम है वो कम सो रहा है, ज्यादा सुन रहा है, ज्यादा सीख रहा है, ज्यादा बोलने की कोशिश कर रहा है तो दूस्तों जो fourth point है यह है यहाँ पर stubborn, मतब यह जो quality होती है यह 90% बच्चों में already होती है मतब कोई भी बच्चा आपको ऐसा देखने को नहीं मिलेगा, जो जिदी ना हो बच्चे जिदी होते हैं, लेकिन यह depend करता है कि उनकी जिद को उनके parents ने कैसे deal किया, sometime हम क्या करते हैं हम खुद तो mature होते हैं और हम यह सोचते हैं, जैसे हम सोचें वैसे ही हमारा बच्चा भी ऐसा नहीं होता बच्चे बच्चों वाली ही सोच सोचेंगे आपने हमेशा अपने बच्चों की जिद को पूरा करने की कोशिश करना है, अगर आप उनकी जिद पूरी नहीं करेंगे, तो होगा क्या कि उनके अंदर काफी ज़दा डिमोटिवेशन आजेगी, वो next ते हैं, वो काम दुबारा करने की कोशिश नहीं करेंगे, जिससे eventually, वो बहुत काम सीखेंगे इस पर तो आज वो एड भी चाहरा है, जो मेरे ख्याल से आपनों की नदरों से भी गुजरा हो, जहां पर माँ को ये सिखाया जाता है, बच्चा अगर कहे, अमी मैं बिली से खेल लो, अमी मैं बॉल पे पेंट कर लो, तो माँ को यही कहा जाता है कि हर बात में हाँ करें, ना नहीं करें, क्योंकि आपका बच्चा वैल प्रोटक्टिड है, और उसकी सबसे बड़ी रीजन यह है कि जब आप अपने बच्चे को मोटी वेट करते हो, जब आपने बच्चे को कहते हो कि हाँ ठीक है, करो, sometime तो अपने बच्चों की जिद को पूरा करो लेकिन किसी ऐसे तरीके से कि उनको ऐसा फील ना हो जब आपका बच्चा कुछ करना चाह रहा होता है और आगे साब उसको डांट के बिठा ज़ते हैं तो भाईया उसके जहन में बहुत बड़ा हो आजाता है कि ये तो भाईया ऐसा है इस पे तो ऐसा हो जाएगा जिसकी वज़ा से इवेंचुली वो self confidence खो बैठता है जिसकी वज़ा से वो इतनी जल्दी लर्न नहीं करता और नमबर 5 पे जो पॉइंट है ये भी काफी important है आपके बच्चे की intelligence को बढ़ाने के लिए और वो है problem solver यहां पर आपको अपने बच्चे को problem solver बनाना चाहिए इस तरह कि उसको खलोने लाके दे मत्तब गाड़ी या गुड़िया के बजाए आप उसे इस तरह की चीज़े लाके दे जिसे वो खुद से solve करने की कोशिश करें और सबसे बढ़के कुछ time के लिए अपने बच्चे थोड़ी देर के लिए कमरे में अकेला चोड़ दें इस तरह के खलोने उनको दे जिसको वो खुद से solve करें यहां पर उनके अंदर confidence बढ़ेगा उनको काफी हद तक पता चलेगा कि इस तरह की problem को कैसे solve किया जाता है उनका IQ level भी बढ़ेगा और eventually आप देखोगे कि आपका बच्चा बहुत कम एज में काफी ज़दा intelligent आपको देखने को मिलेगा और लोग काफी ज़दा impressed होंगे अगर आप इन 5 points के उपर अमल करते हो जो मैंने बताए हैं आपको अगर आप यह सारी चीज़े अपने बच्चे को पर apply करते हो तो भाया 90% chances हैं कि आपका बच्चा भ अगर आप भी फालो करोगे तो आपको भी एक अच्छा result देखने को मिलेगा तो दोस्तों एहमर शाओ उस बच्चे का नाम है यहाँ पर मैंने description में उसके चैनल का link दिया होगा जरूर चेक कीजेगा आपको इस बच्चे की वीडियोस देके काफी हद तक idea होगा कि आपको अपने बच्चों को कैसे train करना चाहिए तो बहुत सारे मेरे दोस्तों ने मुझे suggest किया था यह topic के भई आप इसके उपर बात करें अगर आप भी मुझे कोई topic suggest करना चाहते हो जिस पर आप लोग चाहते हो कि मैं बनौँ यहाँ पर review तो जल्दी से कर लें मुझे Instagram पर follow वह शेर करनी कुश करें especially उन दोस्तों के साथ जो एहमच चाह के बहुत बड़े फैन है वीडियो चले के तो subscribe के बटन के ओपर जरूर क्लिक कीजगा और comment section में मुझे अपना feedback देना मत भूलेगा और जिस सारे काम करें ता बेल आपकर प्रेस करीजगा ताके latest update आपको सबसे प करें प्रेस करीकाई